सरकार ने जब से तेल और तिलहन पर स्टॉक लिमिट हटाई है, तभी से कई तिलहन की कीमतों में बढ़ोतरी शुरू हो गई है। सरकार ने आदेश जारी कर पहली नवंबर से तेल और तिलहन के थोक कारोबारियों और रिटेल चेन को स्टॉक लिमिट के दायरे से बाहर कर दिया। तभी से मध्य प्रदेश के इंदौर जिले की सभी मंडियों में सोयाबीन का भाव बढ़ा है। उदाहरण के लिए आप इंदौर मंडी देख लीजिए, पहली नवंबर को सोयाबीन का औसत भाव पचास पाँच हज़ार साठ रुपये प्रति क्विंटल था। 4 नवंबर को बढ़ के चौवन सौ रुपये पहुंच गया। सिर्फ तिलहन ही नहीं बल्कि सोयाबीन का तेल भी महंगा हो रहा है। दिल्ली में पहली नवंबर को प्रति किलो सोया तेल का भाव एक सौ पैंसठ रुपये था, जो 8 नवंबर को बढ़कर एक सौ सड़सठ रुपये दर्ज किया गया। सर, क्या स्टॉक लिमिट हटाने का फैसला सरकार के लिए उल्टा पड़ गया?
लगता तो ऐसा ही, क्योंकि स्टॉक लिमिट हटाने के साथ सरकार को शायद दो उम्मीदें थी। एक उम्मीद ये थी कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में खाद्य खाद्य उत्पादों की कीमतों में मंदी आएगी, वो मंदी नहीं आई और इस, और भारत में होने वाला आयात सस्ता हो पाएगा, वो भी नहीं हुआ। हमने देखा कि सिर्फ भारत में ही नहीं, दुनिया के बाजारों में भी वापस खाद्य तेलों के, सोया के, पाम की कीमतें बढ़ने लगी और वो कीमतों में बढ़ोतरी वापस ट्रांसलेट होकर भारत आ गई। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि रुपए की कमजोरी के कारण भी आयात महंगा हुआ है और इसलिए पूरी खाद्य महंगाई की बास्केट में में खाद्य तेल जिनकी कीमतों को थामने की पिछले एक साल से कोशिश चल रही थी, वो कोशिश फिर कमज़ोर पड़ती दिखाई दे रही है। और अब हमें ये देख, हमारे लिए जानना ये और, और भी ज़रूरी और महत्वपूर्ण है शुभम कि खरीफ की फसल आने के बाद भारत में खाद्य तेलों की कीमतें फिर बढ़ रही हैं, यानी खरीफ की फसल से भारत में तिलहन की एक ठीक ठाक आपूर्ति हो जाती है, उसके बाद भी हमें तिलहन की कीमतों पर बड़ा दबाव दिख रहा है। और अगर इसे आप पूरे बड़े संदर्भ में देखें तो गेहूँ, इसके साथ गेहूँ की कीमतें भी तेज़ी से बढ़ी हैं, अट्ठाईस सौ उनतीस रुपये प्रति क्विंटल के आसपास है। आटे की कीमत छत्तीस से चालीस और इकतालीस रुपये प्रति किलो के आसपास हो गई है। और ये पूरा पूरा घटनाक्रम जो आ, लोगों की फूड बास्केट में, भोजन की थाली में दिखाई दे रहा है, ये रिजर्व बैंक की सबसे बड़ी चुनौती है। तो हमें ऐसा महसूस हो रहा था कि खरीफ की फसल आने के बाद, त्योहारी मौसम से सिमटने के बाद भारत में खाद्य महंगाई में कमी आएगी, रिजर्व बैंक की मुश्किलें थोड़ा आसान होंगी, भारत में ब्याज दरों में बढ़ोतरी की रफ्तार को थोड़ा धीमा करने में मदद मिलेगी। लेकिन अब अगर आप प्रमुख सारी चीज़ें जो खाद्य महंगाई में योगदान करती हैं, चाहे वो आटा हो, गेहूं हो या फिर खाद्य तेल हो, उन सब में बढ़ोतरी देख रहे हैं।